फादर का अपने बेटे के गर्ल्ट्रेंड के साथ अफेर हो जाता है अब आगे क्या होगा आज के हमारी मुवी डैमेज जो 1992 की एक हॉलिवड मुवी है इसमें हम देखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो फ्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा इसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है और बीना किसी दरी के एक्स्मिनेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन केरेक्टर स्टीफन हमें दिखाये जाता है एक पॉलिटिकल ओफिस में काम करता है स्टीफन को प्राइम मिनिस्टर ने बुलाया वह उसे अब प्रमोशन मिलने वाला है उनके साथ जब उसकी मिटिंग होती है तो उसके वह बहुत प्रेज करते है वो अपने काम में बहुत अच्छा था स्टीफन के घर पर उसकी वाइफ और बेटी है उसका बेटा बड़ा हो चुका है और वो भी पॉलिटिकल ओफिस में ही काम करता है इसके बाद हमें स्टीफन के ओफिस में पार्टी दिखाई जाती है इस पार्टी में स्टीफन के बास एना आई उसकी बेटे की गर्ल्फरेंड वो अपने आपको इंट्रुट्यूस कराती है स्टीफन को एना पसन आई थे और इन दोनों में ओकोर्ट साइलेंस इस थे अब थोड़ा टाइम गुजर चुका है स्टीफन का बेटा मार्टीन या अपनी गर्फरेंड एना को लेकर लंज के लिए आता है यहाँ पर भी एना और स्टीफन ये दोनों ओकोर्ट थे स्टीफन की वाइफ इंगरित को एना बहुत ही अजीब लगती है एना ने पूरे लंज तक उससे कोई भी बात नहीं की थी इसके बाद हमें दिखाय जाता है एक दिन एना स्टीफन को कॉल करती है उसने उसे एक लोकेशन और टाइम दिया स्टीफन वहा गया और डारेक्ली एना के साथ इंटिमेट हो जाता है फर्स सीन में जब ये मिले थे उसके बाद इनकी रिलेशनशिप डेवलोप हुई है एक दिन स्टीफन के पास उसका बेटा आया और वो बहुत ही खुश था कहता है मुझे पॉलिटिकल एडिटर की जॉब मिली है स्टीफन इसे सप्राइस्ट हो गया क्योंकि बहुत बड़ा प्रमोशन है वो अपने बेटे के लिए बहुत ही खुश था अब इसी प्रमोशन के खुशी में सब फैमिली डिनर करते है मार्टिन के ग्रैंटपा उसके लिए खुश थे उसने इतनी प्रोक्रिस की थी उन्हें एना भी पसन आई एना को उसके फैमिली के बारे में पूछा जाता है कहती है मेरे फादर एक डिप्लोमेट थे उसकी मदर एक फ्रेंज है उसकी चार शादिया हो चुकी है उसकी फैमिली हमेशा मूँ होती रहती थी अर्जेंडिना, आफ्रीका, रोम इस तरह से अलग-अलग कंट्रीज वो खुमे हुए है तीन साल पहले एना का ब्रेकप हुआ उसके बाद तो लंडन में ही रहती है इंग्रिद एना से बहुत सारे क्वेशन बुछती है जैसे क्या अपनी मदर से तुम मिलती हो या तुमारा कोई ब्रदर है एक्च्वल में एना कोई ब्रदर था तो उसने सुसाइड कर ली इंग्रिद ने पूछा ऐसा क्यों हुआ था एना कहती है को किसी से प्यार करता था एक अन्वर्सेशन बहुत ही आजीब होगे तो जल्दी से मार्टिन एना को यहाँ से ले कर जाता है मार्टिन को कुछ काम था तो अपने ओफिस चला गया रात में स्टीफन एना के पास आता है वो कहता है हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा तिनर करते वक्त पूरे टाइम तक में तुम्हें पाना चाता था तुम्हें टच करना चाता था होल्ड करना चाता था एना कहती है तुम वरी मत करो मैं हमेशा यही रहूंगी इसके बाद पैशनेटली कि दोनों एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है इंटिमेट होने के बाद एना अपने ब्रदर के बारे में और भी बाते कर रही थे वो कहती है मेरी फैमिली को बहुत बार मूव होना पड़ा मैं और मेरा ब्रदर हम दोनों है एक दुसरे का सहारा थे मेरा ब्रदर मेरे लिए पोजेश हो गया वो मुझे सिर्फ उसके लिए पाना चाता था एना की ब्रदर ने प्यार की वज़े से सुसाइड की पर यह प्यार वो एना से ही करता था एना ने कहा लाइफ में सबसे बुरी चीज जो हो सकती है वो अल्रेडी मेरे साथ हो चुकी है मेरे ब्रदर की जाने के बाद मैं बहुत ही तूट गई थी मेरे पास दो आप्शन थे एक तुम्हें वैसे ही रहती या अपने आपको खड़ा करती है डाइमेजड लोग यह बहुत ही डेंजरस होते है क्योंकि उन्हें फिर से उठना आता है एना स्टीफन से कहती है जो भी चल रहा है वो बहुत ही अच्छा है प्लीज इसे चेंज मत करना स्टीफन के एक कॉन्फरेंस थी तो चाहता था कि उसके साथ एना आए पर एना उसे मना अगर देती है जब बात में स्टीफन की अपनी वाइब से बात हुए तो उसे पता चला कि मार्टिन और एना यह दोनों पैरिस गए हुए है स्टीफन इसके बाद अपने कॉन्फरेंस में तो गया तो उसका मन लग नहीं रहा था वो फिर अपना माइंड चेंज करकर डारिकली पैरिस आ जाता है उसने एना को कॉल किया एक जगा पर मिलनी के लिए बुलाया एना उसे मिली तो उसे किस करने लग जाता है कहता है तुमसे बहुत प्यार करता हूँ तुमारे अलावा में कुछ भी जीज देख नी सकता एना कहती कि मुझे वापस जाना पड़ेगा मार्टिन अभी भी सो रहा है वो चली गई पर स्टीफन एना का होटेल में रूम लेता है उसने अपनी होटेल की खिड़की से देखा तो एना और मार्टिन ये दोनों इंटिमेट हो रहे थे स्टीफन को बहुत बुरा लगा वो बहुत रोता है स्टीफन घर आने पर नोटिस कहता है उसकी डॉटर का बॉइफरेंट घर पर आया हुआ था ये उसे बहुत ही आजीब लगा स्टीफन की वाइफ कहती है तुम्हारे बेटी प्यार में है आज जब स्टीफन फेस से ओफिस गया तो फेसे एना को कॉल करता है आज उससे सिर्फ इंटिमेट होने के लिए नहीं मिलना चाहता था ये दोनों मिलकर एक पार्क में आए एना कोई आइडिया अच्छा नहीं लगता वो स्टीफन के साथ सिर्फ बेट की रिलेशेंशिप ही रखना चाहती है इसके आलावा वो कोई भी इंटिमेसी नहीं चाहती स्टीफन कहता है मैं मेरी वाइफ को छोड़ दूँगा यही सब के लिए ठीक होगा एना कहती है तुम्हारे बेटी का क्या स्टीफन ने कहा कि वो भी ठीक हो जाएगा कोई भी प्रॉलम नहीं होगा एना कहती है कि वो हमेशा के लिए तुम्हें हेट करेगा तुम अपनी फैमिली लॉस्ट कर दोगे और किस वज़े से ताकि मेरे साथ रह सको मेरे साथ ब्रेकफास्ट कर सको यह सब ओल्रेटी तुम्हें तुम्हारी वाइफ के साथ मिल रहा है जो चीज तुम पाने की कोशिश कर रहे हो यह ओल्रेटी तुम्हारे पास है एना चाहती थी कि सब कुछ जो चल रहा है वैसा ही चलना चाहिए एक दिन स्टीफन का बहुत ही important interview था उसकी wife ने पुरा देखा उसे congratulate करती है वो उसके पास आई कहा हम first time मिले थे तो तुम एक doctor थे छोटी छोटी चीज़ों में भी तुम बहुत ही perfect थे यही चीज़ों से बहुत पसंद आई थे हम इन दोनों husband wife की relationship आज कल struggle करते हुई देख सकते है वो सिर्फ एक साथ रहते है स्टीफन को एना के साथ जो passion मिलता है वो अपनी wife के साथ नहीं मिलता एक दिन जब स्टीफन एना से मिलनी के लिए आया तो वहाँ पर पीटर आया हुआ था पीटर एना का बच्चपन का friend है वो बिना बताय आया हुआ था इसी वज़े से दोनों surprise थे स्टीफन पीटर से बुझता है तुम उसे कब से जानते हो पीटर कहता है मैं उसे बहुत अच्छे से जानता हूँ वो आजकल मार्टिन के साथ बहुत ही खुश है यह वो deserve करती है यहाँ पर indicate होता है कि पीटर को स्टीफन और एना के बारे में पता चल चुका था स्टीफन अभी तो यहाँ से चला गया था पर पीटर की जाने के बाद वो फिर से वापस आता है आना से पूछता है यह सब क्या था आना कहती है कि पीटर मेरा फर्स बॉइफरेंड था एक दिन में उसके साथ डेट पर गई थी जब हो मुझे घर डॉप करने के लिए आया तो हम कार में किस करने लग गए यह सब मेरे ब्रदर ने देख लिया था वो बहुत जेलस हो गया वो मुझे सिर्व उसके लिए चाहता था उसने मुझे पूछा क्या तुम अब सब के साथ डेट पर जाओगी क्या इस वर्ल को हमारे बीच में आने दोगी एना ने इस सारी बात को इग्नोर कर दिया उसका ब्रदर दो-तीन घंटे तक उसके डोर के बाहर था एना ने उसे कोई भी रिस्पॉंस नहीं दिया जब उसके ब्रदर की आवाज कम हुई तब उसने सुसाइड कर ली थे इस बात से एना बहुत ही शौक में थी इस गर में एना और उसके पैरेंस नहीं रहना चाते थे पीटर की फैमिली को जान दे थे तो उसी की पास गए एना गम में थी तो पीटर ने उसे सहरा दिया एना ने कहा पीटर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया था अपने गम में एना फर्स टाइम पिटर के साथ ही इंटिमेट हुई थी स्टिफन को एना के लिए बहुत ही पुरा लगा इंगरित का बड़े था तो अपने फारदर के पास हो जा रही थी अपनी पूरी फैमिली के साथ ये बड़े उस पेंट करना चाती थी मार्टिन सेलिबरेट करने के लिए एना को भी लेकर आ रहा है इंगरित को पसंद नहीं आता एना उसे ज़रा अजीब लगती है ये सब ग्रैंटपा के पास आए किस तरह से बच्पन में ये सब यहाँ आया करते थे इसके बारे में बाते हो रही थी मार्टिन कहता है बच्पन में सब कुछ बहुत ही परफेक्ट था पर फिर भी उसे खाली-खाली लगता था उसके फैमिली हमेशा उसे एमटी लगी है उसमें कभी भी कोई भी जगडे नहीं हुए जिस तरह से हर फैमिली में पैशन होता है एक कभी भी नहीं था इस बात के लिए वो अपने फादर को दोशी मानता है स्टीफन ने कभी भी अपने फैमिली के उपर जाता ध्यान नहीं दिया इसके बाद नेक्स डे मार्टिन और एना साथ थे इन्हें देखकर स्टीफन जेलस हो गया मार्टिन अनौस करता है कि वो अइना से शादी करने वाला है सिर्फ उसके ग्रैंड फादर ही उसके लिए खुश थे इंग्रीद को भी अइना पसंद नहीं और स्टीफन का कुछ अलग प्रॉल्म है स्टीफन जब मार्टिन के साथ अकिला था तो उसे बुच्छता है कि आना ने तुमें डारेक्ली हा कह दिया वो कहता है कि हा मार्टिन ने अपने फादर को जो भी बुरा कहा इसके लिए उससे अपॉलोजाइस करता है इसके बाद वो कहता है आना में कुछ अजीब साई साइडनेस है वो जब उसके साथ होता है तो एक क्यूर हो जाता है स्टीफन ने कहा ये तो नर्स की तरह लगता है मार्टिन समझाता है कि आना जब मेरे साथ होती है तो उसके एक अलग ही साइड है रात में सब के सो जाने के बाद एना और स्टीफन ये फिर से एक दुसरे से मिले अंदर जाकर इंटिमेट हो गए एना के रूम से जब स्टीफन बाहर आया तो उसकी डॉटर ने देख लिया था अल्ली दिना कर वो अपनी डॉटर को समझाता है कहता है तुम्हारी मदर और मुझे हम दोनों को एना अच्छी नहीं लगती है मार्टिन से शादी से पहले हमें उसे बात करनी थी इसी वज़े से मैं गया था डॉटर भी ये सब बात समझ जाती है फिर भी डर है कि शायद उसे कुछ ना कुछ तो पता है अब नेकसिन में एना की मदर मार्टिन की फैमिली से मिलने के लिए आई हुई है एना की मदर सप्राइस थी कि मार्टिन एक बहुत ही अच्छा लड़का है वो कहती है कि एना की यूज़ल चोईस से तुम बहुत ही डिफरेंट हो वो हमेशा बहुत ही घटिया लड़कों को डेट करती है यही बाते करते करते थोड़ी दर में एना की मदर ने एना के ब्रदर के बारे में बाते निकाली वो कहती है एना का ब्रदर और मार्टिन ये दोनों बहुत ही सेम दीखते है ये बात सब के लिए बहुत ही आजीब थी एना अपने मदर पर चीड़ गई क्योंकि उसे सबजेक नहीं निकालना चाहिए था एना की मदर को बहुत ही बुरा लगा कि लंज उसकी वज़े से बरबात हो गया स्टीफन एना की मदर को उसके होटेल तक छोड़ने के लिए आया मदर कहती है एना आज कल बहुत ही खुश है इसी वज़े से ये सब बरबात हो जाए ये सही नहीं होगा स्टीफन कहता है कि आप किस बारे में बात कर रही हो एना की मदर ने कहा मुझे तुमारे बारे में सब कुछ पता है लंच पर तुम एक दूसरे को देख भी नहीं पा रहे थे मदर कहती कि जो भी चल रहा है इसे अभी क्या भी बन करतो वरना इसके कंसिक्वेंसेस बहुत ही बुरे होंगे स्टीफन ने फिर एना को कॉल किया हमारे बीच में जो भी चल रहा है हम अब खतम कर डालेंगे यही मार्टिन और तुमारे लिए दोनों के लिए सही है इसके बास स्टीफन मार्टिन से मिलने के लिए आया मार्टिन की डेश पर उसकी एना की और स्टीफन की फोटो थी इसे स्टीफन देख रहा था मार्टिन गहता है अगर आप चाहो तो इस फोटो को रख सकते हो स्टीफन ने आज कनवेस किया कहा तुम्हें जो भी लगता है यह सब कुछ सही है हमारे फैमिली पर मैंने जादा फोकस नहीं किया था मुझे लगता था कि लाइफ मैं सब चीज़े में कंट्रोल कर सकता हो पर यह सही नहीं था तुम स्मार्ट हो तुम्हें इसके बारे में अल्रेडी पता है वो अपने बेटे पर बहुत ही प्राओड है स्टीफन राद में बहुत ही देर तक काम करता है वो डिस्टब था तो उसे घर भी नहीं जाना था आज पार्टी थी तो इंग्रीट ने उसे कॉल किया वो उसे मना कर देता है कहता है कि मुझे बहुत सारे काम है और मेरे कलीब भी मेरे साथ काम कर रहे है हम देखते हैं इंगरीद के पास स्टीफन की फ्रेंड थे उसे पता चल गया स्टीफन उसे जूट कह रहा है स्टीफन आज कल बहुत दिस्टव था और अभी अभी इंगरीद को पता चला उसे प्रोमोशन मिला है फिर भी हो सैड था तो उसके पास आई उसने पुचा कि क्या हुआ है स्टीफन कहता है इशायद में प्रोमोशन नहीं चाहता उसके साथ जो भी चल रहा है उसे एक्स्प्लेन नहीं कर सकता इस बात से इंगरीद भी अफसेट हो गई एक दिन एना ने स्टीफन के ऑफिस में गिवड भेजा उसमें उसके नए घर की की थी एना और स्टीफन की बीच में जो भी चल रहा है यामेशा सही से चलता रहे इसी वज़े से एना ने एक सेपरेट घर लिया था स्टीफन एक घर जाकर देख कर आया एक दिन फिर से मार्टिन एना को लेकर घर आया था जब Ana और स्टीफन अके रहे थे तो Ana कहती है अगर मुझे तुमसे दूर होना होता तो यह Martin से शादी नहीं करती है वो स्टीफन के पास रहना जाती है इसी वज़े से वो Martin से शादी करने वाली है इन्होंने डिसाइड किया और फिर से एक दिन वो एना की घर पर मिले यह जब दोनों इंटिमेट हो रहे थे तबी एना को ढूंते हुए मार्टिन वहाँ पोच गया उसने डोर खोल कर इन्हीं इंटिमेट होता देख लिया मार्टिन बहुत बड़े शौक में था उसका ध्यान निरा उपर से और नीची गिर गया उसकी इंस्टनली डेथ हो जाती है स्टीफन वैसे ही भागते उसे गले लगा लेता है वो बहुत रोया अब एक्चुल में यहां हुआ क्या यह पुलीस की वज़े से सब को पता चल गया रात में स्टीफन घर पर आता है उसकी वाइफ ने अपने आपको हर्ट कर लिया था वो बुच्छता है कि तुमने ऐसा क्यों किया वो गहती है यह दर्द बहुत ही जादा है इस में इनको हैंडल नहीं कर सकते इंग्रित ने का मार्टिन को एना के फ्लैट के बारे में पता नहीं था पर होमोनर ने घर पर कॉल किया मार्टिन के लिए सप्राइस था तो यही फ्लैट देखने के लिए गया स्टीफन और एना के आने का टाइम और मार्टिन के वहाँ जाने का टाइम यह सेम हो गया इंग्रित ने कहा यह कोईसे डंस था अगर उसे पता नहीं चलता तो यह हमेशा चलता रहता तुमने अपने आपको मार क्यों नहीं डाला तुम इतने बुरे भी नहीं हो सकते वो रोने लग गए तो स्टीफन उसे गोलिया देता है वो गहती है मुझे ही मेरा बेटा वापस चाहिए अगली सुबा जब वो उठी तो स्टीफन उसके पास था हमें एक दुसरे से कभी मिलना ही नहीं चाहिए था क्या कभी तुमने मुझे प्यार किया था क्या मुझे कभी तुम एट्रेक्टेड थे स्टीफन इस पर कुछ भी आंसर नहीं कर पाता आज उसे अपनी जॉब से रिजाइन करना पड़ा अब वो फिर से एना से मिलने के लिए आया हुआ था वहावर एना की मदर थी वो कहती है कि एना यहाँ से चली जा चुकी है एना की मदर कहती है वो पीटर से मिलने के लिए उसके पास गई है स्टीफन ने figure out किया कि एना अभी भी यही है वो सब check करता है तो एना bedroom में ही थी वो इससे कोई वे बात नहीं करना जाती थी इसके बाद movie में बहुत सारा time गुजर चुका है स्टीफन ने सब चीज़े छोड़ दी हमेशा अलग अलग जगा पर वो घुमता रहा उसने realize किया कि हम humans कैसे बने है हमारे पीज़े purpose क्या है इस सब के बारे में नहीं जानता जब आदमी प्यार करता है तो चीज़ चीज़ को जान नहीं सकता उसके थोड़े से करीब आ जाता है प्यार के अलबा इस वर्ल्ड में कोई भी चीज़ मैटर नहीं करती अब वो अकेला पड़ चुका है मार्टिन ने उसे जो फोटो दे थी उसने उसकी बड़ी फोटो बना ली है उसे अपने बेटे और एना की बहुत याद आती है वो हमसे कहता है कि उसने फिर से एना को एक बार देखा था वो पीटर के साथ थी एना के साथ उसका एक बेवी भी था वो अपने लाइफ में मूवान हो चुकी है इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है स्टीफन है हमारा बहुत ये फॉल्डी कैरेक्टर है उसका अभी भी भी भ्रहम है कि एना से वो प्यार करता था तो इसी वज़े से उसने सब कुछ किया उसकी ब्यूटिफुल सी फैमिली थी कुछ बल के लिए उसने सब कुछ बरबात कर दिया और फाइनली वो अकिला था इसके सब कंसिक्वेंसेज अब उसे आगे की आने वाली लाइफ में भूगतने बढ़ेंगे प्यार तो हम सब को करना चाहिए उसके लिए मेट हमें पता होनी चाहिए आज का वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दिजेगा मैं बहुत सारी मुविज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल नोटिविशन आइकोन दाओने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया